आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ क्या आप कैसे एक क्रॉस सॉल्व कर सकते हैं Rubik's cube में, एक परफेक्ट क्रॉस, जैसे कि आप देख सकते हैं ये सारे साइड से मैच कर रहा है, ऐसा ही क्रॉस आपको बनाने सिखाने वाला हूँ। और ये होता है First step एक Rubik's cube को कंप्लीट सॉल्व करने में। तो ये एक मैंने सीरीज़ बनाया हूँ जिसके अंदर Rubik's cube आप कैसे पूरी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं ये बताने वाला हूँ। और इस सीरीज़ की फर्स्ट वीडियो मैंने पहले से अपलोड कर चुका हूँ जिसके अंदर Rubik's cube की basics आपको मैंने बताया, जिससे कि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो आगे Rubik's cube सॉल्व करने में। अगर आपने नहीं देखे वाली वीडियो तो मैं लिंक कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जाके ज़रूर चेकआउट कर लेना। और ये है इस सीरीज़ की सेकंड वीडियो जिसके अंदर आपको क्रॉस किस तरह सॉल्व करते हैं वो बताने वाला हूँ। और ये काफ़ी आसान होने वाला है, कोई भी एल्गोरिदम या फॉर्मूले नहीं लगेंगे, बस आपको इंट्यूटिवली मतलब दिमाग से आपको सॉल्व करना है और यहाँ पे गाइड करने के लिए मैं हूँ ही। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना और वीडियो के एंड में आपको Rubik's cube पे क्रॉस किस तरह बनाते हैं ये आपको आ जाएगा अच्छी तरीके से। तो अभी और कोई टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, स्वागत है आपका BLegend में, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो अभी हमें बनाना है एक white cross, और ये सादा white cross नहीं है, ये है एक परफेक्ट white cross. ये दोनों साइड से मैच कर रहा है, आप चारों बाजू देख सकते हैं। तो ये हम किस तरह बनाते हैं, तो सबसे पहले ले लेते हैं एक स्क्रैम्बल्ड क्यूब। तो ये रहा हमारा फुल्ली स्क्रैम्बल्ड क्यूब। तो सबसे पहला स्टेप है एक स्क्रैम्बल्ड क्यूब हाथ में लेते से ही आपको येलो सेंटर पीस ढूंढना है। जैसे ये हो गई ग्रीन सेंटर पीस, इसी तरीके की आपको एक येलो सेंटर पीस ढूंढना है। तो चलिए येलो सेंटर पीस ढूंढते हैं। तो ये रही yellow centre piece. Yellow centre piece मिल जाने के बाद आपको येलो सेंटर पीस को टॉप वाले फेस पे रखना है, यानी टॉप लेयर पे रखना है, और क्यूब को कुछ इस तरह होल्ड करना है जिस तरह मैंने होल्ड किया हूँ। येलो सेंटर पीस टॉप पे रहेगा। येलो सेंटर पीस के बाजू में आपको एज पीसेस दिख रही है दो कलर वाली, यहाँ पे आपको वाइट कलर लगाना है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक वाइट कलर है, इसी तरीके का वाइट कलर आपको चारों बाजू में लगाना है। और ये सॉल्व हो जाने के बाद कुछ इस तरह दिखता है, आप देख सकते हैं ये येलो सेंटर पीस है, इसके बाजू में चार वाइट कलर है और ये दिखने में एक फ्लावर जैसा लगता है, तो हम इसे फ्लावर ही बोलेंगे। तो यहाँ पे हमें बनाना है एक फ्लावर, तो ये कैसे हम बना सकते हैं, तो येलो सेंटर पीस है, इसके बाजू में आपको चार वाइट एज पीसेस लगाना है, सिंपल। तो ये हम किस तरह करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले से एक वाइट एज पीस ऊपर लगी हुई है, वो भी येलो सेंटर पीस के बाजू में, मतलब ये सॉल्व पीस है। तो हमारा काम बच गया, हमें खाली तीन एज पीसेस लगाना है। तो सबसे पहले हमें एक एज पीस ढूंढना है जिसके अंदर हो वाइट, पूरे क्यूब में आपको ढूंढना है। और जैसे कि यहाँ पे एक वाइट एज पीस है, तो इसे हम ऊपर किस तरह लाएंगे, आपको ये कलर ऊपर चाहिए है ना, ये वाइट कलर ऊपर आपको लेके जाना है जिससे आपका फ्लावर बन जाए। तो इसे आप दो तरीके से ऊपर लेके जा सकते हैं। फर्स्ट वे है कि आप ये वाली लेयर को इस तरह ऊपर करें राइट हैंड से, जिससे कि ये ऊपर आ जाएगी। लेकिन आप देख सकते हैं इसका वाइट कलर ऊपर नहीं आ रहा है बल्कि नीचे आ रहा है, तो हमें ये तो चाहिए नहीं, हमें ये कलर ऊपर चाहिए, तो हम इसे बैक कर लेते हैं।
तो अभी इसे हम सेकंड वे से सॉल्व करने की ट्राई करेंगे। अभी ये वाइट पीस को हम यहाँ पे लाने की कोशिश करेंगे। तो अगर आप ये वाली लेयर को इस तरह घुमाएंगे तो आप देख सकते हैं ये इजीली ऊपर आ जा रही है। इसके अंदर कोई भी एल्गोरिदम या मैथ्स की ज़रूरत नहीं है, ये आप अपने दिमाग से कर सकते हैं। ये वाइट एच पीस को आपको यहाँ लेके आना है। तो आप सिंपली ये वाली लेयर को ऊपर घुमा देंगे जिससे कि ये ऊपर आ जाएगा। सिंपल। अभी हमारी दो पीसेस सॉल्व हो चुकी है। इसी तरीके से हमें ये दो पीसेस को भी सॉल्व करना है। तो अभी दो पीसेस सॉल्व हो गई है, अभी हमें तीसरी एच पीस ढूंढना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये रही हमारी तीसरी एच पीस। तो अभी हमें इसे भी ऊपर लेके आना है। तो हम अगर ये वाली लेयर को इस तरह घुमाएंगे तो ये आसानी से ऊपर आ जा रहा है। अगर आपने नोटिस किया होगा, अगर हम ये वाली पीस को ऊपर लेके जा रहे हैं तो जो पहले से सॉल्व पीस थी वो नीचे चले जा रही है। आप देख सकते हैं ये पीस नीचे चले गई है। तो हमें इसे भी मैसअप नहीं करना है, इसे हमें बचाना है। कैसे बचाएंगे? आप देख सकते हैं दो पीसेस सॉल्व है, दो पीसेस अनसॉल्व है, मतलब ये दो पीसेस सॉल्व नहीं है, ये है एम्प्टी स्लॉट्स, इसे हम एम्प्टी स्लॉट्स कहते हैं। तो अभी हमें ये सॉल्व पीस को ये दोनों एम्प्टी स्लॉट में से किसी एक स्लॉट से एक्सचेंज कर लेना है। ये हम किस तरह करेंगे, ये ऊपर वाली लेयर को आपको घुमाना है, ये एच पीस को हम हटा देंगे ये जगह से और यहाँ पे कोई एम्प्टी स्लॉट लेके आ जाएगी ये वाली लेयर, ऊपर वाली लेयर को घुमा के। अभी एम्प्टी स्लॉट आ गई है, अभी आप इजीली ये पीस को ऊपर लेके जा सकते हैं कुछ इस तरह। तो अभी आपकी तीन एच पी से सॉल्व हो चुकी है। तो अभी हम लास्ट एच पीस ढूंढते हैं। तो लास्ट एच पीस यहाँ पे रही, तो नीचे लास्ट एच पीस है, इसे आपको ऊपर लाना है यहाँ से यहाँ पे। तो आप ये किस तरह लेके आ सकते हैं, सिंपली आपको दो बार घुमाना है ये लेयर को। तो ये पीस थी नीचे, अभी आपको लाना है इसे ऊपर, तो आपको ये दो बार घुमाना है। लेकिन आप देख सकते हैं ये पीस भी ख़राब हो रही है जो कि पहले से सॉल्व्ड है। तो अभी आपको क्या करना है, ये पीस को हटाना है ये जगह से और एम्प्टी स्लॉट को लेके आ जाना है कुछ इस तरीके से। और अभी आप ये वाली लेयर को दो बार घुमाएंगे तो ये पीस ऊपर आ जा रही है और ये पीस भी मैसअप नहीं हो रही, यानी ख़राब नहीं हो रही है। तो आपका पूरा फ्लावर सॉल्व हो चुका है। अब ये फ्लावर कंप्लीट तो हो चुका है, लेकिन एक केस है जो कि आपको आ सकता है और इसमें आपको कन्फ्यूज़न हो सकती है। तो वो केस ये रहा, आप देख सकते हैं तीन पीसेस सॉल्व है, एक पीस सॉल्व नहीं है। तो एक पीस आप देख सकते हैं यहाँ पे है, नीचे है। तो अभी आप नीचे से ये पीस को ऊपर किस तरह लाएंगे, ये लेयर को दो बार घुमाएंगे जिससे कि ये ऊपर आ जाएगी। अभी ये ऊपर तो आ चुकी है, लेकिन आप देख सकते हैं ये फ्लिप्ड है, ये वाइट कलर को यहाँ होना चाहिए। तो ये किस तरह करेंगे, तो आपको ये वाली पीस को नीचे एक बार घुमा देना है, यहाँ पे भी घुमा सकते हैं, यहाँ पे भी घुमा सकते हैं। तो चलिए मैं इसको इस तरह घुमाता हूँ। तो ये नीचे आ चुकी है। अभी नीचे आने के बाद ये पीस को आपको ऊपर लेके जाना है, जो कि आप आसानी से इस तरह लेके जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक सॉल्व पीस है, तो हम इसको बाजू में हटाएंगे, खाली स्लॉट को लगाएंगे और फिर इसको ऊपर लेके जाएंगे, जिससे कि हमारी तीन पीस भी बच गई और ये पीस भी सॉल्व हो गई, जिससे कि हमारा पूरा सॉल्व हो चुका है एक फ्लावर। अभी भी बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न होगी इस स्टेप में, इसलिए वापस से एक आपको एग्जाम्पल सॉल्व करके बताता हूँ। तो इसको पहले मैं स्क्रैम्बल्ड कर लेता हूँ अच्छे से।
तो अभी मैंने इसको अच्छी तरीके से स्क्रैम्बल कर दिया हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक स्क्रैम्बल्ड क्यूब में येलो सेंटर पीस ढूंढना है। तो ये रहा येलो सेंटर पीस। अभी हमें यहाँ पे चार वाइट एच पीसेस लगाना है। लकीली एक एच पीस हमें पहले से सॉल्व मिल जाती है। तो अभी हमें बाकी की तीन एच पीसेस सॉल्व करना है पिछले सॉल्व की तरह। तो एक वाइट एच पीस ढूंढते हैं। तो ये रही एक वाइट एच पीस। अभी इसका वाइट कलर हमें टॉप पे लाना है। तो आपको इस तरीके से ये पीस को ऊपर नहीं लेके जाना है जिससे कि इसका वाइट ऊपर नहीं आ रहा है बल्कि नीचे ही रह जा रहा है। तो हम बैक कर लेते हैं। और अभी आपको ये पीस को इस तरीके से, ये लेयर को आपको घुमाना है जिससे कि ये वाइट ऊपर आ जाएगा इस तरीके से। सिंपल आपकी दो पीसेस सॉल्व हो चुकी है, दो पीसेस बची है। तो एक और एक एच पीस ढूंढते हैं जिसके अंदर हो वाइट। तो आप देख सकते हैं ये वाइट है। तो ये वाइट को आपको ऊपर लाना है। तो आप ये वाली लेयर को अगर ऊपर घुमाते इस तरीके से तो ये वाइट पीस ऊपर आ जा रही है। वापस बता देता हूँ, ये वाइट पीस को आपको लाना है ऊपर, तो आप ये वाली लेयर को इस तरीके से घुमाते हैं। सिंपल आपकी तीन पीसेस सॉल्व हो चुकी है। तो हमारी तीन एच पीसेस तो सॉल्व हो चुकी है। अभी लास्ट एच पीस को ढूंढते हैं। तो ये रही लास्ट एच पीस। तो ये है नीचे वाली लेयर में। अभी हमें लाना है इसको ऊपर। तो अब इसको अगर दो बार घुमाएंगे तो ये ऊपर आ जाती है। लेकिन यार यहाँ पे हमारी पीस पहले से सॉल्व है, तो ऊपर वाली लेयर घुमाएंगे, एम्प्टी स्लॉट यहाँ पे रखेंगे, उसके बाद इसको दो बार घुमाएंगे। तो हमारी जो पहले से सॉल्व पीस थी वो भी बच गई और ये पीस भी ऊपर आ गई है। ये पीस ऊपर ज़रूर आ गई है, लेकिन यार ये भी फ्लिप्ड है। तो अभी आपको क्या करना है, इसको एक बार नीचे घुमाना है। जैसे कि मैं इस बार यहाँ पे घुमा देता हूँ, एक ही बार घुमाना है आपको, जिससे कि ये मिडल लेयर में आ जाएगी। मिडल लेयर में आने के बाद आपको ये वाइट को ऊपर लेके जाना है, जो कि आप सिंपली यार इस तरीके से लेके जा सकते हैं। लेकिन पहले से सॉल्व पीस है यहाँ पे, तो ये वाली एच पीस को हम पहले क्या करेंगे, एक्सचेंज करेंगे ये वाले खाली स्लॉट से, वो भी ऊपर वाली लेयर को इस तरह घुमा के। यहाँ पे अभी खाली स्लॉट आ चुका है, तो अभी आपको ये वाली एच पीस को ऊपर लेके जाना है, वो भी कुछ इस तरीके से। तो सिंपल, ये एकदम सिंपल था फ्लावर। ये हो गया हमारा First स्टेप। अभी सेकंड स्टेप में हमारा white cross कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी हमारा फ्लावर तो सॉल्व हो गया है, मतलब हमारा First स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अभी एकदम सिंपल स्टेप है जिससे कि आपका क्रॉस कंप्लीट हो जाएगा। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे चार वाइट एच पीसेस हैं। वाइट एच पीस के नीचे वाला कलर आपको देखना है, जैसे ये हो गया वाइट, इसके नीचे है रेड कलर, और ये वाले वाइट पीस के नीचे है ऑरेंज, ये वाले वाइट पीस के नीचे है ब्लू, और ये वाले वाइट पीस के नीचे है ग्रीन। तो ऐसी ही कोई भी एक आपको रैंडमली वाइट एच पीस लेना है, जैसे कि मैं ये वाला एच पीस सिलेक्ट करता हूँ, तो ये वाले वाइट एच पीस के नीचे वाला कलर आपको देखना है जो कि है रेड। अभी आपको ये वाला रेड कलर नीचे वाली सेंटर पीस से मैच करना है, मतलब नीचे भी आपकी कौन सी सेंटर पीस होनी चाहिए, रेड कलर की, जिससे कि ये मैच हो जाएगा। तो ये हम किस तरह करेंगे, तो आपको ऊपर वाली लेयर को बस मूव करना है, ठीक है। तो ये वाली लेयर को आपको इस तरीके से मूव करना है जब तक कि ये मैच ना हो जाए।
तो इसे मूव करते रहना है। आप देख सकते हैं ये अभी मैच हो चुका है, रेड रेड मैच हो चुका है। एक बार ये मैच हो जाए तो आपको ये वाली लेयर को पकड़ के दो बार घुमा देना है, जिससे कि हमारी वाइट एच पीस ऊपर से नीचे चले जाएगी, ठीक है। अभी सेम चीज़ करेंगे हम बाकी के एच पीसेस के साथ। जैसे कि ये है वाइट एच पीस, इसके नीचे वाला कलर देखेंगे ये है ग्रीन। तो आपको ग्रीन को ग्रीन सेंटर पीस से मैच करना है। तो हम ऊपर वाली लेयर को मूव करेंगे कुछ इस तरीके से, जब तक कि ये मैच ना हो जाए। अभी ये मैच हो गया है। मैच होने के बाद आपको ये लेयर को पकड़ के दो बार घुमा देना है। सिंपल, बस आपको मैच करना है और दो बार घुमाना है। तो ये है वाइट, इसके नीचे है ब्लू, तो आपको ऊपर वाली लेयर घुमाना है। तो ऊपर वाली लेयर में घुमाता हूँ तो एक ही बार में ये मैच हो चुका है। तो आपको जब तक घुमाते रहना जब तक कि ये मैच ना हो जाए। मैच हो गया है तो आपको इसको दो बार घुमा देना है लेयर को, जिससे कि ये नीचे चले जाएगा। सिंपल। अभी लास्ट पीस देखते हैं। लास्ट पीस पहले से मैच है, तो लकीली यार पहले से मैच है तो हमारा काम बच गया। अभी हमें खाली इसको दो बार नीचे घुमाना है। तो अभी आप देख सकते हैं सारी वाइट एच पीसेस ये फेस से हट के नीचे चले गई है। और अगर आप अपने क्यूब को इस तरीके से घुमाएंगे तो आपको एक मैजिक देखने मिलेगा, आपका क्रॉस पूरी तरीके से सॉल्व हो चुका है। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने सॉल्व कर दिया है Rubik's cube का First स्टेप, जो कि है एक परफेक्ट white cross. अगर आपको कोई भी डाउट है किसी भी स्टेप में तो आप वीडियो को रिवाइंड करके ज़रूर देखें, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। और ये तो था First स्टेप। अभी इसके बाद जो स्टेप है वो है स्टेप टू, जो कि है एक First layer. जैसे कि आप देख सकते हैं कंप्लीट एक परफेक्ट First layer आपको बनाना सिखाने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो में। और ये वीडियो मैं अपलोड करूँगा दो दिन के बाद। अगर आप ये वीडियो को लेट देख रहे हैं तो अभी तक के मैंने अपलोड कर चुका होगा, तो ज़रूर जाके आप चेकआउट कर लेना नेक्स्ट पार्ट। आपको लिंक यहाँ पे आई बटन पे मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। फटाफट से जाओ नेक्स्ट पार्ट देखो और अपना Rubik's cube सॉल्व कर दो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना और जाने से पहले यार सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। Thanks for watching.